यूपी के माफियाओं के खिलाफ योगी सरकार एक्शन में है। लगातार ताबड़तोड़ कार्रवाई की जा रही है। प्रशासन माफियाओं के अवैध निर्माणों को ध्वस्त कराने, अवैध संपत्ति को कुर्क करने के साथ ही शस्त्र लाइसेंसों को निलंबित करने की कार्रवाई कर रहा है। इसी क्रम में मंगलवार को जिला प्रशासन द्वारा आईएस 191 गैंग के लीडर मुख्तार अंसारी की पत्नी के नाम सदर कोतवाली में स्थित निर्माणाधीन शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को मुनादी के बीच कुर्क करने की कार्रवाई की गई।
सुनो सुनो सुनो। श्रीमान जिलाधिकारी गाजीपुर के आदेश के क्रम में आईएस 191 गैंग के लीडर मुख्तार अंसारी की पत्नी आफसा अंसारी के मोहल्ला ड्योढ़ी वल्लभ दास स्थित निर्माणाधीन शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को गैंगस्टर एक्ट की धारा 14(1) के अंतर्गत कुर्क किया जाता है।
सदर क्षेत्राधिकारी ओजस्वी चावला ने बताया कि प्रदेश में माफियाओं के विरुद्ध चल रहे अभियान के अंतर्गत जिलाधिकारी एमपी सिंह के आदेश पर आज गैंगस्टर एक्ट की धारा 14(1) के अंतर्गत आईएस 191 गैंग के लीडर मुख्तार अंसारी की पत्नी मोहम्मदाबाद कोतवाली क्षेत्र के दर्जी मोहल्ला निवासी आफसा अंसारी का निर्माणाधीन शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को कुर्क कराने की कार्रवाई की गई है। मालूम हो कि पीडब्ल्यूडी की रिपोर्ट के अनुसार इस निर्माणाधीन कॉम्प्लेक्स की कीमत लगभग 2 करोड़ 84 लाख रुपए है। कार्रवाई के दौरान सदर कोतवाल दीपेंद्र सिंह, सदर एसडीएम अनिरुद्ध प्रताप सिंह, नायब तहसीलदार सहित अन्य अधिकारी और पुलिसकर्मी मौजूद रहे। ऐसी ही और भी खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें।